Hello and welcome to all of you. आज हम लोग साइंस class7 के Chapter5 का अगला वीडियो पढ़ेंगे। तो इसमें हम देखेंगे यहाँ पे neutralization। ये जो आपका आज का टॉपिक है neutralization। Neutralization की हिंदी होती है उदासीनीकरण। Neutralization की हिंदी होती है उदासीनीकरण, उदासीनीकरण। तो ये आपका neutralization टॉपिक है, इसको हम यहाँ पे रीड करते हैं और इसमें क्या दिया है इसको हम एक एक करके यहाँ पे समझते जाते हैं। तो neutralization में सबसे पहले एक टॉपिक यहाँ पे दिया गया है, we have learn that acids turn blue litmus red and bases turn red litmus blue. तो हमने पढ़ा हुआ है कि जो एसिड होता है वो ब्लू लिटमस को रेड कलर में कन्वर्ट कर देता है और जो बेस होता है वो रेड लिटमस को ब्लू कलर में कन्वर्ट कर दे कर देता है। Let us see what happens when an acid is mixed with a base. तो चलिए हम देखते हैं कि अगर एसिड और बेस को हम एक साथ मिला देते हैं तो इसका परिणाम क्या होता है, क्योंकि एसिड और बेस एक दूसरे के एक तरीके से अपोजिट होते हैं। जो एसिड होता है और जो बेस होता है वो एक दूसरे के उल्टे होते हैं। जैसे आप, अ, कई सारी चीज़ों को देखिए, जैसे, अ, कहीं पे जैसे, उम, ऊंचा है और कोई स्थान नीचा है, तो इस तरीके से आप इसको समझिएगा कि जो एसिड और बेस होते हैं ये एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट होते हैं। आगे यहाँ पे रीड करते हैं, we are going to use an indicator you have not used so far. तो आगे हम लोग एक ऐसे इंडिकेटर का यूज करेंगे जिसका उपयोग आपने अभी तक नहीं किया हुआ है। It is called phenolphthalein. तो ये जो आपका नया एक इंडिकेटर है इसको हम क्या कहेंगे, फिनोल्फथेलिन। ये आपका यहाँ पे लिखा गया है। तो ये एक नया इंडिकेटर है क्योंकि अभी तक हमने जो है टर्मेरिक का यूज किया है, चाइना रोज पेटल का यूज किया है और लिटमस पेपर का यूज किया है, लेकिन हमने फिनोल्फथेलिन का यूज अभी तक नहीं किया हुआ है। तो ये एक नया इंडिकेटर है, इसका हम यूज यहाँ पे करने वाले हैं। नीचे देखिए एक एक्टिविटी दी गई है, एक्टिविटी 5.5। यहाँ पे लिखा है to be demonstrated by the teacher in the class. तो क्लास में इसको टीचर के द्वारा आपको डिमॉन्स्ट्रेट करना है, लेकिन चूंकि हम लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो इसमें डिमॉन्स्ट्रेट करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन इसको हम रीड करेंगे एक्टिविटी को और आपको समझ में आ जाएगा कि वास्तव में यहाँ पे क्या कुछ किया गया है। तो चलिए इसको हम रीड करते हैं। Fill 1/4 of a test tube with dilute hydrochloric acid. किसी टेस्ट ट्यूब के चौथाई भाग को डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से आप भर दीजिए। नोट डाउन इट्स कलर, इसके कलर को आप नोट कर लीजिए कि इसका कलर क्या है। Note down the colour of the phenolphthalein solution also, और जो फिनोल्फथेलिन का कलर है इसको भी आप ध्यान से नोट कर लीजिए कि इसका कलर क्या है। Add 2-3 drops of the indicator to the acid, acid के 2-3 ड्रॉप को इंडिकेटर के अंदर आप डालिए। यानी जो आपने यहाँ पे लिया हुआ था टेस्ट ट्यूब में एक टेस्ट ट्यूब में आपका इंडिकेटर था, दूसरे में हाइड्रोक्लोरिक एसिड था। तो आपको क्या करना है, जो एसिड में, इस एसिड में इंडिकेटर के दो तीन बूंदों को आप इसमें डालेंगे एक ड्रॉपर के सहयोग से। Now shake the test tube gently, और जेंटली मतलब होता है बहुत आसानी से, बहुत धीरे धीरे सावधानी से। तो आप जो टेस्ट ट्यूब है उसको जेंटली शेक करिए, बहुत धीरे धीरे, क्योंकि एसिड अगर आपके हाथ पे पड़ गया तो ये बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है। हालांकि इसको टीचर को करना है, आपको नहीं करना, आपको सिर्फ इसको देखना है। Do you observe any change in colour of the acid, तो क्या आप एसिड के कलर में कोई चेंज आपको मिल पाता है? तो इसको आप यहाँ पे नोट करिएगा, तो इस केस में आपको यहाँ पे कोई कलर का चेंज नहीं मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। Add to the acidic solution drop of sodium hydroxide solution by dropper. तो सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसा आप जानते हैं कि ये क्या होता है, ये एक बेस होता है। तो इस सोडियम हाइड्रोक्साइड के कुछ ड्रॉप्स को आप इसमें डालेंगे। तो बेसिकली आपको जो यहाँ पे एक्सपेरिमेंट आपको करना है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे क्या करना होगा, इधर देखिएगा।
बन जाइत हन रस उस उही।
तो यहाँ पे आपको बेसिकली दिखाया गया है कि ये जो आपका है, ये, ये आपका जो यहाँ पे दिख रहा है ये बेस है। इसमें आपको एसिड और इंडिकेटर को इसमें आपको डालना है। ये जो एसिड यानी जो आपने जो ये, ये आपका जो टेस्ट ट्यूब था, इस टेस्ट ट्यूब में आपने क्या लिया था, एसिड लिया था, वन फोर्थ पार्ट इसका जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का आपने लिया हुआ है। और उसके बाद में इसमें आप एक ये जो इंडिकेटर है आपका, इस इंडिकेटर से आप क्या करेंगे, कुछ ड्रॉप्स इसमें पहले डालेंगे और इंडिकेटर के जब इसमें ड्रॉप आप डालेंगे तो ये थोड़ा सा आपको क्या, थोड़ा सा कैसा होगा, ये इस तरीके का पिंक कलर का थोड़ा बहुत आपको दिखाई देगा। लेकिन इसके बाद जब इसमें थोड़ा सा आप बेस डाल देंगे इसमें, तो फिर इसके कलर में क्या कुछ चेंज होगा ये आपको आगे इसमें देखना होगा। तो यहाँ पे देखिए, जब आप बेस को डालेंगे और इसको स्टिर जेंटली, इसको थोड़ा सावधानी से आप इसको स्टिर करेंगे, इसको झलेंगे तो क्या होगा इसमें आगे देखिए, is there any change in the colour of the solution, तो क्या जो सॉल्यूशन का कलर है उसमें कोई चेंज होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका सॉल्यूशन होता है वो आपका जो कलरफुल हो जाता है, यानी ये बैंगनी कलर में आ जाता है। Continue adding the sodium hydroxide solution drop by drop while stirring till the pink colour just appears. तो यहाँ पे आप सोडियम हाइड्रोक्साइड को तब तक इसमें डालेंगे जब तक कि इसका जो गुलाबी कलर है, जिस जैसा कि नीचे आप देख रहे हैं, वो गुलाबी कलर आपका इसमें आ जाता है। तो इसमें आप इसको ड्रॉप जब इसमें ऐड करेंगे तो इसका गुलाबी कलर इसमें आ जाएगा। आगे देखिए, now add one more drop of dilute hydrochloric acid, इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड का आप एक और ड्रॉप इसमें डालेंगे। तो यहाँ पे एक बार पहले इसको हम देख लेते हैं क्या कुछ चेंजेज होते हैं। ध्यान से देखिएगा, पहले हम क्या करते हैं, एक टेस्ट ट्यूब इस तरीके से लेंगे। इस टेस्ट ट्यूब में हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड का डाइल्यूट सोल्यूशन डाल रखा है वन फोर्थ पार्ट तक टेस्ट ट्यूब में। इसके बाद में इस टेस्ट ट्यूब में हम क्या करते हैं, इंडिकेटर इस जो फिनोल्फ्थेलिन है इसको डालते हैं। लेकिन जब इस इंडिकेटर को हम इसमें डालेंगे तो इसका जो कलर होगा ये कलरलेस ही बना रहेगा, क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो आपका कलरलेस होता है। लेकिन इस इंडिकेटर को डालने के बाद में इसमें कोई कलर का चेंज नहीं होगा। लेकिन जब इसमें आप बेस को डालेंगे तो फिर क्या होगा, बेस को जब आप इसमें डाल देंगे तो थोड़ी देर में क्या होगा, बेस को डालने के बाद जब इसमें आप ये इंडिकेटर डालेंगे तो इसका कलर क्या हो जाएगा, पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, जो आपने इंडिकेटर डाला हुआ था पहले से। तो ये होता है। अब इसमें आपको क्या करना है, फिर आप इसमें थोड़ा सा क्या करेंगे, बेस और ज़्यादा बढ़ाएंगे, फिर इसमें एक बूंद, एक ड्रॉप आप एसिड का डाल देंगे, फिर इसका पिंक कलर ख़त्म हो जाएगा। लेकिन फिर जैसे ही इसमें आप बेस डालेंगे इसका पिंक कलर फिर से आ जाएगा। तो ये यहाँ पे इस तरीके से आपको चेंज को यहाँ पे दिखाया गया है इस एक्सपेरिमेंट में। तो अब यहाँ पे देखिए फिर से आपको क्या करना है, now add one more drop of dilute hydrochloric acid. तो एक बार जब आपका पिंक हो गया था जो सॉल्यूशन आपने लिया था टेस्ट ट्यूब में, उसमें जब आप फिर से हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल देंगे तो उसके बाद आप क्या देखेंगे, इसका जो पिंक कलर है फिर से ख़त्म हो जाएगा, यानी ये फिर से आपका कलरलेस हो जाएगा। The solution again becomes colourless, तो सॉल्यूशन आपका फिर से कलरलेस हो जाता है। आगे इसमें रीड करते हैं, again add one drop of sodium hydroxide solution. इसके बाद फिर आप सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन इसमें डालिए। Is there any change in the colour, तो आपका फिर से जो कलर है फिर से ये पिंक कलर का हो जाएगा। जैसे आप सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन डालेंगे तुरंत इसका कलर पिंक हो जाएगा। The solution again becomes pink in colour, तो सॉल्यूशन आपका पिंक फिर से हो जाता है, यहाँ पे लिखा हुआ है। आगे देखिए, it is evident that when the solution is basic phenolphthalein gives a pink colour, on the other hand when the solution is acidic it remains colourless. तो यहाँ पे आपको बताया गया जो आपका फिनोल्फथेलिन सॉल्यूशन है अगर ये बेसिक मीडियम में डाला जाता है तो ये पिंक कलर देता है। फिनोल्फथेलिन एक इंडिकेटर है, इसको जब हम बेसिक मीडियम में डालते हैं तो पिंक कलर देता है, लेकिन जब इसको हम एसिडिक मीडियम में डालते हैं तो इसका कलर कोई नहीं रहता है, ये कलरलेस रहता है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे देखिए न्यूट्रलाइजेशन का एक प्रोसेस यहाँ पे आपको दिया गया है, यानी जब हम एसिड और बेस को बराबर मात्रा में किसी भी एसिड और बेस के सॉल्यूशंस को बराबर मात्रा में आपस में मिला देते हैं तो एक दूसरे को क्या कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं। न्यूट्रलाइज करने का मतलब जो एसिडिक प्रॉपर्टी ऑफ एसिड है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है और basic property of base destroy हो जाता है, और ये दोनों आपस में मिक्स करके एक नया, नया एक सब्सटेंस बनाते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, साल्ट कहते हैं। जिसको हम क्या कहते हैं, साल्ट कहते हैं। तो ये ओवरऑल आपका जो है न्यूट्रलाइजेशन होता है। आगे देखिए इसमें हम रीड करते हैं, when an acidic solution is mixed, mixed, uh, with a basic solution both the solutions neutralize the effect of each other. तो अगर हम किसी एसिडिक सॉल्यूशन में किसी बेसिक सॉल्यूशन को डाल देते हैं तो ये दोनों एक दूसरे के जो इफेक्ट होते हैं, यानी एसिडिक, एसिड का एसिडिक इफेक्ट और बेस का बेसिक इफेक्ट एक दूसरे का ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। आगे देखिए, when an acid solution and a base solution are mixed in a suitable amounts, जब हम एसिड और बेस को सुइटेबल, प्रॉपर सुइटेबल अमाउंट में मिक्स करते हैं, both the acidic nature of the acid and the basic nature of the basic are destroyed. तो बेस का जो बेसिक नेचर है, नेचर है और एसिड का जो एसिड, एसिडिक नेचर है, ये दोनों डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। यानी जो नया सोल्यूशन आपका मिलता है ना तो ये एसिडिक होता है और ना ही बेसिक होता है, लेकिन हमको इनको प्रॉपर, प्रॉपर अमाउंट में इनको डालना होता है। The resulting solution is neither acidic nor basic. तो इस तरीके से जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन होता है, यानी दोनों को मिक्स करने के बाद जो प्राप्त सॉल्यूशन होता है वो ना तो एसिडिक होता है और ना ही बेसिक होता है।
आगे इसमें आप रेडी करिएगा यहाँ पे touch the test tube immediately. तो ये जो न्यूट्रलाइजेशन आपने एसिड बेस को डाला है उसके बाद आप टेस्ट ट्यूब को तुरंत आप इसको टच करिए, छुइएगा आफ्टर न्यूट्रलाइजेशन, न्यूट्रलाइजेशन के जस्ट बाद में। What do you observe, आप क्या देखते हैं? In the neutralization reaction heat is always produced. तो जब एसिड और बेस एक दूसरे से रिएक्शन करते हैं तो उसमें हीट प्रोड्यूस होता है। क्या निकलता है? हीट प्रोड्यूस होता है और इस हीट के कारण यह इवॉल्व होता है। The evolve heat resist the raises the temperature of the reaction of the reaction mixture. तो जो मिक्सचर जिसमें आपने एसिड और बेस को डाल के इसका रिएक्शन हुआ है तो ये मिक्सचर आपका क्या होता है? हीट हो जाता है, गर्म हो जाता है। In the neutralization reaction a new substance is formed, this is called salt. तो न्यूट्रलाइजेशन के प्रोसेस में एक नया सब्सटेंस बनता है जिसको हम क्या कहते हैं? साल्ट कहते हैं। आगे यहाँ पे रेड करिए, द साल्ट में भी एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल इन नेचर। लेकिन जो बना हुआ साल्ट है वो थोड़ा बहुत एसिडिक हो सकता है या बेसिक हो सकता है या वो न्यूट्रल भी हो सकता है। जैसे सोडियम क्लोराइड जो खाने का नमक होता है ये भी एक साल्ट है, लेकिन ये न्यूट्रल साल्ट होता है। आगे इसमें हम रीड करते हैं, this neutralization can be defined as follows. इस न्यूट्रलाइजेशन को हम इस तरीके से यहाँ पे डिफाइन करते हैं। The reaction between an acid and base is known as neutralization. Salt and water are produced in this process with the evolution of heat. तो जो एसिड और बेस के बीच का जो रिएक्शन होता है इसको हम न्यूट्रलाइजेशन करते हैं और इस न्यूट्रलाइजेशन न्यूट्रलाइजेशन के बाद में साल्ट और वाटर प्रोड्यूस होता है और हीट भी साथ में निकलती है। तो न्यूट्रलाइजेशन को एज एन इक्वेशन यहाँ पे हम देख सकते हैं, acid plus base equals to salt and water. तो एसिड और बेस जब न्यूट्रलाइज करते हैं दूसरे को तो साल्ट एंड वाटर बनाते हैं और इसमें हीट यहाँ पे इवॉल्व होता है, यानी ऊष्मा यहाँ पे निकलती है। The following reaction is an example. तो यहाँ पे नीचे एक एग्जाम्पल दिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सिंपल फॉर्म एच होता है और एन ए ओ एच होता है, मॉलिक्यूलर फार्मूला इसका है। तो जो आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड है एच सी एल और N A O sodium chloride, sodium hydroxide मिलकर क्या बनाते हैं? Sodium chloride. सोडियम क्लोराइड यानी जो खाने का सफ़ेद नमक होता है ये आपका सोडियम क्लोराइड होता है और साथ में आपका पानी बनता है। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल आपको न्यूट्रलाइजेशन का दिया है। आगे देखिए, Boojho added dilute sulphuric acid to lime water. बूझो ने क्या किया? डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को डाला किसमें? लाइम वाटर में। तो आपका सल्फ्यूरिक एसिड एक एसिड एसिड हो गया और लाइम वाटर एक बेसिक सॉल्यूशन है। Will the reaction mixture become hot और कूल। तो यहाँ पे देखिए एसिड और ये बेस है, लाइम वाटर बेस है और सल्फ्यूरिक जो सल, सल्फ्यूरिक एसिड है वो आपका एसिड है, दोनों मिल करके यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन का प्रोसेस करेंगे और इस न्यूट्रलाइजेशन के बाद में जो आपका मिक्सचर हो कैसा हो जाएगा? वो गर्म हो जाएगा, क्योंकि न्यूट्रलाइजेशन होने के बाद में हीट ज़रूर इवॉल्व होता है। तो ये आपका टोटल न्यूट्रलाइजेशन का प्रोसेस है। आगे देखिए neutralization in every day life. तो न्यूट्रलाइजेशन हमारे दैनिक जीवन में कहाँ के पे होता है, इसका यूज क्या है, तो इसको हम देखते हैं। इंडाइजेशन। देखिए यहाँ पे our stomach contains hydrochloric acid, it helps us to digest food as you तो जो हमारा स्टमक होता है उसके अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, जैसा कि आपने पढ़ा हुआ है चैप्टर टू में आपने इसको पढ़ा हुआ है। जो हमारा स्टमक होता है उसके अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, but too much of acid in the stomach causes indigestion. लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में ये एसिड हमारे स्टमक में आ जाता है तो ये इंडाइजेशन करता है, ये जो हमारा फूड होता है उसको ठीक से डाइजेस्ट नहीं होने देता। समटाइम्स इंडाइजेशन इज़ पेनफुल, और कभी-कभी इंडाइजेशन आपका क्या होता है, पेनफुल होता है, दर्द होता है। To relieve indigestion we take an antacid. तो इस इंडाइजेशन से बचने के लिए हम क्या करते हैं, एंटासिड लेते हैं। एंटासिड एक बेसिक सब्सटेंस होता है जो कि एसिड को ख़त्म कर देता है, एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है, क्योंकि एंटासिड एक बेस होता है और ये एसिड को क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है। एंटासिड यानी एंटा मतलब जो एसिड के विरुद्ध हो उसको एंटासिड हम कहते हैं। आगे देखिए, such as milk of magnesia. Milk of magnesia क्या होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कंटेन करता है अपने अंदर, और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एक बेस होता है, एक तो ये सफ़ेद होता है, इसको जब हम खा लेते हैं तो जो एसिड, एसिड होता है हमारे पेट का वो न्यूट्रलाइज हो जाता है। आगे देखिए, it neutralizes the effect of excess excessive acid. तो ये जो आपका है ये एक्सेसिव एसिड को आपको न्यूट्रलाइज कर देता है। आगे देखिए, एंट बाइट, जब कोई चींटी आपको काट लेती है तो क्या होता है, when an ant bites, जब कोई चींटी काटती है, it injects the acidic liquid formic acid. तो चींटी क्या करती है, एसिडिक लिक्विड एक होता है जो आपके स्किन में ये इंजेक्ट कर देती है। आगे देखिए, into the skin the effect of the acid can be neutralize by rubbing moist baking soda, sodium hydro hydrogen carbonates. तो इसको सोडियम बाइड्रो सोडियम बाई कार्बोनेट भी कहते हैं, और calamine solution which contains zinc carbonate. तो यहाँ पे देखिए, जब आपको कोई चींटी काट ले तो इसके लिए आप क्या करेंगे, मोइस्ट बेकिंग सोडा, जो बेकिंग सोडा होता है उसको आप थोड़ा सा गीला कर लें पानी में, उसके बाद उसको जहाँ पे चींटी ने काटा है उस पर आप रब करिए, रगड़ दीजिए। या तो आप इसमें क्या करेंगे, आप जो है कैलामाइन सॉल्यूशन इसमें आप लगा देंगे। कैलामाइन सॉल्यूशन में जिंक कार्बोनेट होता है, क्योंकि ये जिंक कार्बोनेट और जो आपका ये बेकिंग सोडा है ये दोनों बेसिक होते हैं, तो जो फॉर्मिक एसिड आपके स्किन में लगा था चींटी के काटने से, इस फॉर्मिक एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है। तो इस कारण से जो आपका एक जो पेन होता है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। आगे देखिए, इसमें सॉइल ट्रीटमेंट क्या है। सॉइल का ट्रीटमेंट यानी जो मिट्टी होती है वो कभी-कभी एसिडिक हो जाती है या बेसिक हो जाती है, जिसके कारण उसमें फसल अच्छे से नहीं उगती, तो इसका हम ट्रीटमेंट करते हैं। अगर एसिडिक हो गया है तो बेस डाल देते हैं जिससे वो न्यूट्रलाइज हो जाए, अगर बेसिक हो गया है तो उसमें कुछ एसिड्स डाल देते हैं जिससे वो न्यूट्रलाइज हो जाए। आगे देखिए, excessive use of chemical fertilizers make the soil acidic. अगर हम केमिकल फर्टिलाइजर्स का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं तो जो सॉइल है उसको एसिडिक बना देता है। Plants do not grow well when the soil is either too acidic और टू बेसिक। तो जो पौधे होते हैं, अगर हमारा जो सॉइल है अगर वो ज़्यादा एसिडिक है या ज़्यादा बेसिक है तो अच्छे से वो ग्रो नहीं करते हैं। When the soil is too acidic, जब मिट्टी ज़्यादा एसिडिक होती है, it is treated with the base like quick lime. तो जब ज़्यादा एसिडिक हो जाती है मिट्टी तो इसको क्विक लाइम यानी जो सूखा चूना होता है, कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है, उससे इसको ट्रीट किया जाए, उसको डाल दिया जाता है तो उसका एसिडिसिटी उसकी ख़त्म हो जाती है।
और स्लेक लाइम, तो स्लेक्ड लाइम मतलब जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है या बुझा हुआ चूना जिसे हम कहते हैं, स्लेक्ड लाइम का मतलब बुझा हुआ चूना, इसको डाल देते हैं तभी ये न्यूट्रलाइज हो जाता है। If the soil is basic, लेकिन अगर सॉइल बेसिक होता है तो उसमें हम ऑर्गेनिक मैटर या कंपोस्ट डालते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर जो कंपोस्ट होता है वो एसिड को रिलीज करता है। इट एडेड टू इट, तो इसमें हम क्या डालते हैं, ऑर्गेनिक मैटर डालते हैं, और ये क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर रिलीजेज एसिड, जो ऑर्गेनिक मैटर होता है वो एसिड को रिलीज, रिलीज करता है, neutralizes, neutralizes the basic nature of the soil, और ये जो सॉइल है, मिट्टी है, इसके बेसिक नेचर, नेचर को क्या करता है, न्यूट्रलाइज कर देता है। अगला टॉपिक यहाँ देखिए, फैक्ट्री वेस्ट यहाँ पे दिया गया है। The waste of, uh, many factories contain acids, जो बहुत सारे फैक्ट्रीज का वेस्ट होता है वो एसिड को अपने में कंटेन करता है। तो इसके आगे हम देखते हैं फैक्ट्री वेस्ट। बहुत सारी फैक्ट्रीज होती हैं जिनमें कुछ वेस्ट या ख़राब पदार्थ उसका निकलता है, और उस खराब पदार्थ में क्या होता है, एसिड होता है। The waste of many factories contain acids, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्रीज हैं जिनका जो वेस्ट होता है वो एसिड को कंटेन करता है। If they are allowed to flow into the water bodies, अगर इनको हम वाटर बॉडीज़ में पानी में बहने के लिए स्वतंत्र रूप से छोड़ देते हैं, the acids will kill fish and other organism, तो ये जो एसिड होता है उस तालाब में या वाटर बॉडी के जितने भी ऑर्गेनिज्म होंगे, मछलियाँ वगैरह, उनको ये किल कर देगा, मार देगा। The factory wastes are therefore neutralize by adding basic substances, इसलिए जो फैक्ट्री वेस्ट होता, वेस्ट होता है उसको बेसिक सब्सटेंसेज को ऐड करके उसको पहले न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है, यानी इसका जो है रिफाइनिंग कर दी जाती है, जिससे कि एसिडिक प्रॉपर्टीज़ की ख़त्म हो जाती है। इसके बाद इसको वाटर बॉडीज़ में छोड़ा जाता है, तो इससे ये होता है कि जो एसिडिक प्रॉपर्टी नहीं रहती तो उसमें जो रहने वाले जीव जंतु हैं, मछलियाँ वगैरह, वो मरने से बच जाती हैं। अब यहाँ पे देखिए कीवर्ड्स हैं, तो कीवर्ड्स हैं, एक बार इसको जब हम कीवर्ड्स क्यों दिए गए हैं, क्योंकि कीवर्ड्स को एक बार जब आप पढ़ते हैं तो उससे आपको पता चल जाता है आपने क्या कुछ पढ़ा है, और वर्ड सिर्फ पढ़ने से ही आपको उसके बारे में जानकारी पूरी सामने आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। जैसे यहाँ पे सबसे पहले आपका एसिड लिखा है, तो एसिड क्या होते हैं, एसिड कुछ ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं जो कुछ पदार्थों में मिलते हैं और वो उस इस एसिड के कारण उस जो पदार्थ है उसका गुण क्या होता है, एसिडिक हो जाता है। जैसे कोई पानी है, अगर इस पानी में आपने थोड़ा सा नमक डाल दिया है तो इसका पानी कैसा हो जाएगा, साल्टी हो जाएगा। पानी में नमक डालने से इसका पानी कैसा नमकीन हो जाएगा, इसका स्वाद नमकीन हो जाएगा, तो इसके अंदर क्या है, नमक है। उसी तरीके से जब किसी भी, किसी भी पदार्थ में जब एसिड होता है तो इस एसिड के कारण इसका जो, इसका जो टेस्ट है या इसका जो प्रॉपर्टी है वो एसिडिक हो जाता है। तो ये आपका एसिड है, इसका टेस्ट कैसा होता है, सावर होता है। तो ऐसे सब्सटेंसेज जिनमें एसिड होते हैं उनको हम एसिडिक सब्सटेंसेज कहते हैं। जैसे आपका नींबू का रस हो गया, उसमें एसिड होता है, इसलिए एसिडिक है। और बेस क्या होते हैं, बेस भी कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं, कुछ पदार्थों में मिलते हैं जो उसकी प्रॉपर्टी को बेसिक बना देते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। इनका टेस्ट जो है बेटर होता है इस तरीके से। इंडिकेटर कुछ ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं जो एसिडिक मीडियम में कोई दूसरा कलर देते हैं और बेसिक मीडियम में कोई और कलर देते हैं, इसलिए इनको, इनका यूज करके हम सॉल्यूशन का टेस्ट कर, टेस्ट कर सकते हैं कि कौन सा सॉल्यूशन या कौन सा सब्सटेंस आपका एसिड है और कौन सा सब्सटेंस आपका बेसिक है।
न्यूट्रल सॉल्यूशन एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जो ना तो एसिडिक हो और ना ही बेसिक हो, जैसे आपका पानी है, पानी जो होता है ये आपका ना तो एसिडिक होता है और ना ही बेसिक होता है, न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है। न्यूट्रलाइजेशन क्या होता है? The reaction between acid and bases is called neutralization. Neutralization is a chemical reaction in which water and salts are produced. तो न्यूट्रलाइजेशन का एक जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? साल्ट होता है। और ये साल्ट जो हम नमक खाते हैं एन ए सी एल, ये भी एक क्या होता है? ये भी एक आपका साल्ट होता है जिसको हम खाने में यूज करते हैं। तो ये आपका जो है ये लेसन यहाँ पे ख़त्म होता है। कीवर्ड्स भी हमने देख लिया। जो अगला टॉपिक है इसको हम यहाँ पे एक्सरसाइज देखेंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड कर रहे हैं। Thanks for watching.